नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिट्टू कुमार और मेरे YouTube channel Target Ctet में आपका स्वागत है। शक्ति शिक्षकों के सत्तासी हज़ार फोल्डर के अगस्त से होगी जांच। जी हां, जिन शिक्षकों ने फोल्डर के लिए अपना डॉक्यूमेंट सबमिट कर दिया है वेब पोर्टल पर, उनका अगस्त में जांच शुरू हो जाएगा। ये देख लीजिए, बड़ी खबर आ रही है। ये हिंदुस्तान ब्यूरो की तरफ से इस खबर को प्रकाशित किया गया है। नियोजन के समय और अभी दिए गए प्रमाण पत्रों का किया जाएगा मिलान। 2000 शिक्षकों के फोल्डर फंसे एनआईसी क्लियरेंस के बाद होंगे अपलोड। अवैध तरीके से बहाल शिक्षक होंगे बर्खास्त। पूरा नज़र इस वीडियो पे हम डालने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन कर लीजिए प्रेस, ताकि जो भी वीडियो डाले उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे, इस वीडियो का आप लाभ उठा सकें। सरकार के सरकारी स्कूलों में पंचायती राज व नगर निकाय संस्थानों के अधीन 2006 से 2015 तक नियुक्त शिक्षकों के नियोजन फोल्डर और डिग्रियों की जांच अगस्त से होगी। जी हां, अगस्त से इनका जांच वेरिफिकेशन शुरू हो जाएगा। 20 जुलाई की देर रात तक वेब पोर्टल पर सत्तासी हज़ार आठ सौ चौरानवे शिक्षकों के प्रमाण पत्र अपलोड हो गए थे, यानी कि 20 तक लास्ट डेट था, जिनमें इतने हज़ार शिक्षकों ने प्रमाण पत्र अपलोड कर दिए हैं। उल्लेखनीय है कि पटना हाईकोर्ट के आदेश पर चल रही निगरानी जांच के लिए eighty nine eight seven four शिक्षकों ने अंक पत्र व अन्य जरूरी प्रमाण पत्र उपलब्ध नहीं कराए थे। इसी पर शिक्षा विभाग ने एनआईसी के सहयोग से हर जिले में वेब पोर्टल बनवाकर 21 जून 20 जुलाई तक प्रमाण पत्र अपलोड करने के निर्देश दिए थे। 20 जुलाई की देर रात तक वेब पोर्टल पर सत्तासी हज़ार आठ सौ चौरानवे शिक्षकों के प्रमाण पत्र अपलोड हो गए थे। शुक्रवार को शिक्षा विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक जिन 2000 शिक्षकों की फोल्डर अपलोड करने की प्रक्रिया तकनीकी कारणों से पूरी नहीं हो सकी है, इसके लिए एनआईसी को सुधार करने का आग्रह किया है। एनआईसी क्लियरेंस होते ही इन शिक्षकों की डिग्रियां भी निगरानी जांच के लिए उपलब्ध हो जाएंगी। इनकी भी जांच अगस्त से होगी। यहाँ देख सकते हैं कि अवैध तरीके से बहाल शिक्षक होंगे बर्खास्त। शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने पहले ही स्पष्ट कर दिया है कि जांच के क्रम में यह भी मिलान होगा कि शिक्षकों ने जो अंक पत्र और अन्य डिग्री अभी अपलोड किए हैं उन्हीं के आधार पर उनका नियोजन हुआ है या नहीं। यदि नियोजन के समय फर्जी अंक पत्र नियुक्ति का आधार बना होगा तो ऐसे शिक्षकों की नौकरी जानी तय है। जिन्होंने सभी प्रमाण पत्र नहीं दिए होंगे तो उन पर भी कार्रवाई निश्चित है। अवैध बहाल शिक्षकों की बर्खास्तगी के साथ एफआईआर दर्ज होगी। अब तक प्राप्त राशि भी वसूली जाएगी, यानी कि शिक्षा विभाग बड़े एक्शन के मूड में है। ये तमाम बड़ी खबर जो हमने आपको बताया दोस्तों, और भी कुछ खबर आएगी तो अपडेट हम आपको ज़रूर देंगे। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।